Hello and welcome to all of you on GA by Piyush sir YouTube channel, that is the one stop center of GA, GK, GS and current affair news. तो दोस्तों तबीयत थोड़ी ख़राब है इसलिए माफ़ी चाहूँगा विलंब के लिए, और आज कंटेंट भी थोड़ा न्यूज़पेपर में ज़्यादा था और मैं नहीं चाहता कि कुछ भी छूटे आपका। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर की क्लास को ताबड़तोड़ तरीके से। ओके, तो दोस्तों 100% प्योर शुद्ध, नो बकवास, स्टैटिक जीके की कोई मिलावट नहीं, लेकिन एडिशनल इंफॉर्मेशन की बरसात, सबसे ज्यादा Current Affairs की गारंटी वाली क्लास दोस्तों शुरू हो चुकी है आपके लिए, जिसमें मैंने अब पीआईबी के कॉलम्स को भी लेना शुरू किया है और द हिंदू के पूरे न्यूज़पेपर को भी लेना शुरू किया है, और बीच में एमसीक्यूज और उसकी डिटेल एनालिसिस होती ही है। तो धीरे धीरे चीजें जो है और एड ऑन होती जा रही है। गुरुमंत्र बैच दोस्तों एसबीआई के लिए आप लोगों के लिए आ चुका है 4 पीएम पर। इसमें एक बैंकिंग अवेयरनेस और इंश्योरेंस अवेयरनेस की क्लास में एक्स्ट्रा बोनस के रूप में दे रहा हूं, जिसकी अदर चैनल पे कीमत है पंद्रह हजार रुपए। ये ऑल एग्जाम के लिए है, जो लोग बेसिक से तैयारी करना चाहते हैं बैंकिंग अवेयरनेस की और इंश्योरेंस अवेयरनेस की। बिल्कुल बेसिक से मैं चीजों को पढ़ाऊंगा, जिससे कि कोई भी बैंक और इंश्योरेंस का एग्जाम हो, चाहे एलआईसी हो, जनरल इंश्योरेंस हो, यूनाइटेड इंश्योरेंस हो, कोई भी एग्जाम हो, नेशनल इंश्योरेंस हो, न्यू इंडिया इंश्योरेंस हो, ओरिएंटल इंश्योरेंस हो, सबकी आईबीपीएस हो, आरआरबी हो, एसबीआई हो, पीओ हो, क्लर्क हो, एसओ हो, इंटरव्यू के लिए सबसे रामबाण है ये 4 पीएम की क्लास। जैसा कि अभी बच्चों के शॉर्ट्स भी देखिएगा, बच्चों ने दूसरे चैनल पे बताया है कि मैं इंटरव्यू की तैयारी के लिए सर के ये बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास किया, मेरे नंबर अच्छे आए। तो दोस्तों ये जो है क्लास रामबाण है। इसके बाद sbi clerk के लिए मैंने बैच लॉन्च किया है इसी गुरु मंत्र बैच में 6 पीएम पर, यानी आपको कोई अलग से बैच नहीं लेने की जरूरत है। 4 पीएम और 6 पीएम की दोनों क्लास एक ही बैच में मिल रही है 6 मंथ Current Affairs की, क्योंकि आपके sbi clerk में बैंकिंग अवेयरनेस भी आएगा और करंट अफेयर भी आएगा। इसको भी मैंने एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट से जो है किया है। जैसे आरबीआई के करंट अफेयर पहले होंगे, फिर दोस्तों बैंकिंग और फाइनेंशियल करंट अफेयर उसके बाद होंगे, फिर मिसलेनियस करंट अफेयर होंगे। इस तरीके से इसको डिजाइन किया, जिसमें अभी आरबीआई सीरीज मैंने शुरू की है जो मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है। ठीक है, GA by Piyush sir app पर, वेबसाइट पर दोनों पे देख सकते हैं। पीएसआर 10 पे आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। तो इस तरीके की तमाम चीजें हैं। वीकली मैं संडे को यूट्यूब पे कराता हूं। दिसंबर मंथली कल कंप्लीट हो गया दोस्तों, दिसंबर मंथली कल कंप्लीट हो गया। आज से बेस्ट 200 सीरीज शुरू हो जाएगी। इसके बाद निर्जया मैम की क्लास 10 बजे होती है। तो दोस्तों ये सारी चीजें हैं यहाँ पर।
आज से आपकी बेस्ट 200 की लास्ट सिक्स मंथ current affair की क्लास आज से ये सीरीज स्टार्ट हो जाएगी, जो कि सक्सेस का ब्रह्मास्त्र कही जाती है। और बच्चे अभी आरआरबी में भी सिलेक्ट हुए, उन्होंने भी बेस्ट 200 को क्रेडिट दिया। पिछले साल भी जो बच्चे जो है वो बेस्ट 200 को ही उन्होंने क्रेडिट दिया था। तो दोस्तों ये क्लास रोज रात को 9 बजे यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट कई सालों से चल रही है, जो आपको सक्सेस दिला रही है। आज के हिंदू न्यूज़पेपर में आ जाए दोस्तों, तो बोइंग जो अमेरिका की कंपनी है, 737 मैक्स 8 जो उसकी विमान है, उसमें कुछ कंपोनेंट ही मिसिंग है, जिसको इंडिया ने जो है खोजा और बोला कि देखो ये तुम्हारा कंपोनेंट ही मिसिंग है। अमेरिका इस पे जांच कर रही है। अधूरा बना हुआ राम मंदिर इनॉग्रेट करना राजनीतिक लाभ के लिए, ये जो है धर्म के अनुसार नहीं है, ये शंकराचार्य ने कहा है। अधूरे मंदिर का जो है गर्भगृह का शिखर ही नहीं बना है, तो आप प्राण प्रतिष्ठा कैसे कर रहे हैं। <clears throat> दोस्तों और भी बहुत सारी छोटी छोटी न्यूज है, आइए उनको बड़े में देखते हैं। जैसे कि म्यूजिक माएस्ट्रो राशिद खान जी का निधन हुआ है, तो ये क्लासिकल सिंगर थे दोस्तों। आपको पेशा याद रखना होता है जब भी कोई फेमस व्यक्ति अपने एरिया का उसका निधन हो। इंडिया यूके ने साइन डील की दोस्तों ऑन डिफेंस कोलेबोरेशन। अभी आपको पता था टू प्लस टू डील हुई थी, फिर उसके बाद एस जयशंकर जी गए थे, सुएला ब्रेवरमैन को हटा के डेविड कैमरून को फॉरेन मिनिस्टर बना के यूके का पेश किया गया। सुएला ब्रेवरमैन भारत विरोधी कही जाती हैं, है भारतीय मूल की ही, तो उनको हटवाया इंडिया ने। अब दोस्तों जो है यहाँ पे राजनाथ सिंह जी कई साल बाद, मतलब 20, 21, 22 साल बाद कोई इंडियन डिफेंस मिनिस्टर यूके गया। अब ये क्वेश्चन भी आया था कि टू प्लस टू डील जो है किन देशों के साथ हुई है, यूके, ऑस्ट्रेलिया, यूएस जैसे कई देशों के साथ टू प्लस टू डील अभी पिछले कुछ महीनों में हुई है। टू प्लस टू डील में डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर दो मंत्री होते हैं दोनों तरफ के, तो ये भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में। दोस्तों प्रधानमंत्री सेरिंग तोपगे ये जीत गए हैं दोस्तों प्राइम मिनिस्टर का चुनाव, इनकी पार्टी जीत गई है। ये भूटान की बात है, तो भूटान के प्राइम मिनिस्टर फिर से बन गए सेरिंग तोपगे। कौन बन गए? सेरिंग तोपगे। अभी आपने देखा था कि शेख हसीना भी पांचवी बार प्रधानमंत्री बन गई हैं। इजिप्ट के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी तीसरी बार जो है वहां के इजिप्ट के राष्ट्रपति बन गए, जो पिछले साल रिपब्लिक डे पे चीफ गेस्ट थे। अभी फ्रांस के फ्रांस ये इमैनुअल मैक्रोन चीफ गेस्ट आने वाले हैं रिपब्लिक डे पे। फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन दे दिया है एलिजाबेथ बॉर्न ने। ये सब कुछ इंटरनेशनल हलचल इस वीक में हुई है।
Majority of Indian city far from clean air target. तो दोस्तों यहाँ पे दिल्ली, ये टॉप फाइव जो है पोल्यूटेड, इनका देख लीजिए, दिल्ली है, पटना है, फरीदाबाद है, मुजफ्फरपुर है और नोएडा है दोस्तों, ठीक है। इन लोग की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं दिख रहा है। टेम्पल इवेंट है 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा है राम जन्मभूमि की, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा पर सारे स्कूल कॉलेजेस में हॉलिडे डिक्लेयर करा दिया है योगी बाबा आदित्यनाथ जी ने। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जीडीपी ग्रोथ पे और Economy का जुड़ा हुआ यहाँ आर्टिकल है, <clears throat> मैं इसको कराऊंगा आज। जीडीपी का आर्टिकल जो है ये जो एडिटोरियल है इसको मैं आज कराऊंगा शाम को गुरु मंत्र बैच में। गुरु मंत्र बैच में इस आर्टिकल को मैं कराऊंगा शाम को छह बजे की एडवांस क्लास में सिक्स मंथ Current Affairs पे, ताकि अगर मान लो कभी इकोनॉमिक्स से, क्योंकि बसंत ने कहा था एक बार मुझसे कि सर आप एडिटोरियल एनालिसिस पहले कराते थे, जब कभी Economy से जुड़ा हुआ कोई आ जाए तो सर वो करा दिया कीजिए, तो मैंने उसकी बात को जो है दिल पे ले लिया है। तो ये है, इसके ऊपर चर्चा करेंगे आज कि क्या क्या रीजन रहे हैं, इकोनॉमिक स्थिति क्या है। इसके बाद दोस्तों तमिलनाडु में इन्वेस्टर समिट हुआ, दो दिन का तमिलनाडु ग्लोबल इन्वेस्टर समिट, करीब छह लाख चौसठ हजार करोड़ रुपए आए, 631 एमओयू साइन हुए हैं। ये इस पे पूरा वर्टिकल है, कौन कौन इंडिया में निवेश कर रहा है, वियतनाम की इलेक्ट्रिक व्हीकल विनफास्ट से लेकर के जो है यहाँ पे Hyundai, Tata, Adani, Qualcomm, Saint Gobain जैसी बहुत सारी कंपनियों का यहाँ पे जिक्र है। ये आर्टिकल भी मैंने व्हाट्सएप चैनल पे दे दिया है आपको। दोस्तों सारी चीजें मैंने व्हाट्सएप चैनल पे दे दिया है। जिन्होंने मेरे व्हाट्सएप चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है वो लोग जरूर कर लेंगे दोस्तों, क्योंकि इससे आपका द हिंदू के न्यूज़पेपर को खरीदने का या सब्सक्रिप्शन का पैसा भी बचेगा। अगर आप खरीद भी लेते हैं तो आप पूरा पॉलिटिकल न्यूज़ पढ़ने में ही रह जाते हैं, आपको यही नहीं समझ में आता मुझे न्यूज़ कौन सी पढ़नी है, मुझे न्यूज़ कौन सी पढ़नी है। तो आपका टाइम और पैसा बचाने के लिए मैंने व्हाट्सएप चैनल पे पूरा न्यूज़पेपर देना शुरू कर दिया है और आज का न्यूज़पेपर अपडेट कर चुका हूं मैं, आज का न्यूज़पेपर मैं अपडेट कर चुका हूं। तो ये इसका लिंक मैंने यहाँ पे आपको दे दिया है, आप एक बार इसको एक बार देख लें, ठीक है। इसके बाद मैं आपको गुरु मंत्र बैच का भी लिंक दे दे रहा हूं साथ ही साथ, ताकि आपको गुरु मंत्र बैच के लिंक को ढूंढने में आसानी हो जाए, कोई दिक्कत ना हो आपको, है ना। लाइव चैट में वैसे तो डिस्क्रिप्शन में आपको गुरु मंत्र बैच का मिल जाएगा, लेकिन जो है यहाँ पे लाइव चैट में भी मैं दे दे रहा हूँ, बाद में ऑफलाइन वाले कमेंट में भी अपडेट कर ही दूंगा, ठीक है। <clears throat> चलिए तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये बात याद रखिएगा, Adani Port raises 500 crore via non convertible debenture. Adani Port and Special Economic Zone ने 500 करोड़ रुपए मार्केट से रेज किए हैं नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के माध्यम से in a private placement basis. Non convertible debenture मतलब डिबेंचर में होता है फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट और शेयर में इक्विटी में नहीं होता है। तो ऐसे डिबेंचर जो कभी इक्विटी में कन्वर्ट नहीं होंगे, इक्विटी मतलब शेयर में कन्वर्ट नहीं होंगे, उन्हें नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर कहा जाता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू जो है लिया दिया गया है, यानी कुछ सेलेक्टेड लोगों को दिया गया है। ठीक है, APSEZ is the largest port developer in and operator in India. Adani Port और स्पेशल इकोनॉमिक जोन ये जो कंपनी है ये भारत की सबसे बड़ी बंदरगाह बनाने वाली पोर्ट डेवलपर और ऑपरेटर है इंडिया में। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया। तो ये नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर जो है ये जो है आ, एक पांच साल में मैच्योर होगा, एक दस साल में मैच्योर होगा और ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के होलसेल डेप्ट मार्केट सेगमेंट में लिस्टेड होगी। ठीक है दोस्तों, जी टीवी बार बार डेट आगे बढ़वा रहा है, सोनी के साथ मर्जर नहीं कर रहा है। टेन बिलियन डॉलर का मर्जर है, सोनी अब इसको खत्म करने का प्लान बना रहा है कि नहीं करेंगे मर्जर तुम्हारे साथ, क्योंकि इन लोग के बीच में एक चीज का इशू चल रहा है जो सबसे बड़ा इशू है वो है कि who will lead the merged company. दोस्तों आपको पिछले साल पता था कि सोनी, जी और बंगला चैनल तीनों का मर्जर हो रहा है, पिछले साल एग्जाम में भी पूछा था, लेकिन बाबा इसकी डेडलाइन जी आगे बढ़ाता जा रहा है। अब ये सोनी जिसका नाम कल्वर मैक्स हो गया है, ये इन लोग को मर्ज एंटिटी को लेके चलता और देश की सबसे बड़ी ब्रॉडकास्टर कंपनी बन जाता, लेकिन ये जो है डील कहीं ना कहीं अधर में लटकी है और जिसकी वजह से चौदह परसेंट शेयर गिर गया। चौदह परसेंट शेयर किसका गिरा है? जी इंटरटेनमेंट का शेयर गिरा है। दोस्तों एक मैंने शॉर्ट्स बनाया था कुछ दिनों पहले या एक दो महीने पहले, जिसमें मैंने आपको इंडियन ओरिजिन के जितने कंपनियों के सीईओ हैं, अमेरिकन कंपनियों में जो इंडिया का कोई व्यक्ति सीईओ है उसकी पूरी लिस्ट थी। जब अजय पाल सिंह बंगा बने थे शायद तभी का, तो उसी समय मैंने एक नाम बताया था आपको कि स्टारबक्स के हेड हैं लक्ष्मण नरसिम्हन। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ गया है, ये पूछा गया। अब देखिए टाटा स्टारबक्स प्राइवेट लिमिटेड, ये देखिए एक और चीज कि स्टारबक्स के साथ टाटा का नाम भी जुड़ गया है दोस्तों। टाटा कुछ छोड़ नहीं रही है। टाटा एयरबस फ्रांस की एयर, अरे स्पेन की एयरबस के साथ मिलकर C two nine five aircraft बना रही है। टाटा ताइवान की विस्ट्रॉन को खरीद के एप्पल आईफोन बना रही है। टाटा माइक्रोन कंपनी अमेरिका के साथ साणंद गुजरात में सेमीकंडक्टर चिप बना रही है। मतलब टाटा कुछ छोड़ने के मूड में नहीं है। टाटा ने अभी दोस्तों विस्तारा जो है जो कि सिंगापुर एयरलाइंस के साथ था, उसको एयर इंडिया में मर्ज कर दी। टाटा का एक और एयर एशिया चलता है दोस्तों, जो मलेशिया में चलता है, मलेशिया की कैपिटल एम के साथ। तो टाटा कई कंपनियों के साथ डील करके भाई साहब चला रही है। टाटा ने यूके में, यूके की जो सबसे बड़ी ऑटोमोबाइल की कंपनी थी उसको खरीद लिया था, जिसने कभी रतन टाटा को भगा दिया था जब उन्होंने टाटा इंडिका का प्रोजेक्ट लेकर के गए थे। बताइए, अमेरिका की मार्को पोलो जैसी कंपनियों को भी ऑटोमोबाइल में उसने खरीद लिया। टाटा की ने यूके की किस कंपनी को खरीदा था? जैगुआर, है ना, जैगुआर को ही खरीदा था ना, जिसने बेइज्जती की थी रतन टाटा की, उस कंपनी को ही खरीद लिया। तो दोस्तों 2028 तक 1000 store Tata Starbucks private limited जो है यहाँ पे ओपन करेंगे। ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। Starbucks coffee company and Tata consumer product जो है ये इसकी ज्वाइंट वेंचर है, जिसने 2012 में अपना पहला स्टोर खोला था। आज 390 स्टोर हैं चौवन देशों में और 4300 एम्प्लॉइज हैं। दोस्तों Shami focusing on fitness ahead of five test series against England. दोस्तों कल 9 जनवरी था, कल मोहम्मद शमी को अर्जुन पुरस्कार मिला। मोहम्मद शमी ने उसको बहुत इज्जत भी दी और 26 लोगों को अर्जुन पुरस्कार मिला। बहुत सारे अवार्ड्स दिए गए राष्ट्रपति भवन में। द्रौपदी मुर्मू जी भी यहाँ हैं, अनुराग सिंह ठाकुर भी हैं, खेल मंत्री, खेल राज्य मंत्री भी हैं, तमाम पदाधिकारी और खिलाड़ियों ने यहाँ पे हिस्सा लिया राष्ट्रपति भवन में। दोस्तों कई बार कई जगहों के स्टॉक एक्सचेंजेस को पूछता है, तो यहाँ टोक्यो का निक्केई स्टॉक एक्सचेंज है तेईस साल तैंतीस साल के 1990 से लेके अभी तक के हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंच गया है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निक्केई कहाँ का स्टॉक एक्सचेंज है, तो न्यूयॉर्क में टिक कर देना, निक्केई जो है ये टोक्यो का स्टॉक एक्सचेंज है। कई बार ऐसा पूछता है, जैसे बीएसई और एनएसई जो है वो हमारा है इंडिया का, वैसे ही सेंसेक्स बोलोगे तो बीएसई का है, निफ्टी बोलोगे तो वो एनएसई का है। ठीक है, क्लियर है। ऐसे ही दोस्तों यहाँ नैस्डैक का भी जिक्र हुआ है, आपको बताना है नैस्डैक कहाँ का स्टॉक एक्सचेंज है, ये आप लोग बताइएगा। तो दोस्तों जो खेल का जो सबसे बड़ा पुरस्कार होता है वो होता है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। और मेजर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसको मिला? चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज को, जो बैडमिंटन के महारथी हैं। तुक्का मार सकते हैं, कभी भी पूछ ले मेंस डबल में बैडमिंटन ने कौन जीता, तब तुक्का मार सकते हैं चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज का नाम।
तो दोस्तों यहाँ पे ये इस ये award ceremony usually held on National Sports Day 29 August was deferred because of the Hangzhou Asian Games. ये जनरली तो 29 अगस्त को ये अवार्ड सेरेमनी होता है मेजर ध्यानचंद जी के खेल आ, के बर्थडे पर, जब हम लोग नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं। लेकिन उस समय हांगझाऊ चाइना में एशियन गेम्स चल रहा था, सारे खिलाड़ी वहां पे बिजी थे, इसलिए इसको आगे भी टाला गया। और इसकी वजह ये हुई कि बहुत सारी जो है खिलाड़ी जो है जो एशियन गेम्स में जीत गए उनको भी मिल गया अर्जुन पुरस्कार। जो वर्ल्ड कप में मोहम्मद सामी का नाम अचानक से आया, बीसीसीआई ने भेजा कि नहीं मोहम्मद सामी को दीजिए। तो ये सब बेहतरीन परफॉर्मेंस के बाद बाद में डिसाइड हुआ। तो जल्दी जल्दी बहुत सारे खिलाड़ियों के नाम भी ऐड हुए थे। तो जैसे शीतल देवी बिना हाथ के उसने एशियन गेम्स में, पैरा गेम्स में गोल्ड मेडल मारा था तीरंदाजी में। जैसे ओजस जी ने तीन तीन गोल्ड मेडल लाए आर्चरी में, तीरंदाजी में। जैसे ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने शूटिंग में जो है दो गोल्ड मेडल लाए, और भी बहुत मेडल तो उसने और भी लिए हैं टीम के इवेंट में भी। तो ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं दोस्तों, जैसे ओजस प्रवीण देवताले आर्चरी के हैं, अदिति गोपीचंद स्वामी आर्चरी के हैं, मुरली श्रीशंकर एथलेटिक्स के हैं, पारुल चौधरी एथलेटिक्स के हैं, मोहम्मद हशमुद्दीन बॉक्सिंग के हैं, आर वैशाली जो अभी एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर बनी है चेस की है, मोहम्मद शमी क्रिकेट से अकेले हैं, एक ही प्लेयर हर खेल से आता है। इक्वेस्ट्रियन से अंकुश अग्रवाल है, दिव्यकीर्ति सिंह इक्वेस्ट्रियन रेसेस से है, दीक्षा दागर गोल से। कम से कम गेम याद रहना चाहिए आपको अर्जुन पुरस्कार विजेताओं का। कृष्ण बहादुर पाठक हॉकी से है, सुशीला चानू हॉकी से है, एक पुरुष में दे दिया एक महिला में दे दिया। पवन कुमार कबड्डी से है, रितु नेगी कबड्डी से है, नसरीन खो खो से है, पिंकी लॉन बॉल से है, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर शूटिंग से है, ईशा सिंह शूटिंग से है, हरिंदर पाल सिंह संधू स्क्वैश से है, आहिका मुखर्जी टेबल टेनिस से है, सुनील कुमार रेसलिंग से है, अंतिम पंघाल जो अभी यूडब्ल्यूडब्ल्यू की भी रेसलिंग ऑफ द ईयर बनी थी, जिस विनेश फोगट की जगह यही गई थी, अंतिम पंघाल को भी रेसलिंग में मिल गया। नावरेम रोशी बिना देवी को वुशु में मिला है, शीतल देवी को पैरा आर्चरी में मिला है। शीतल देवी वही लड़की बिचारी, बिचारी क्यों कहोगे, उसने तो बड़े बड़ों के को हरा दिया, तो उसको अब बिचारी नहीं कहोगे। ये आर वैशाली दिख रही है मुझे, वो लड़की यहाँ पे छोटी सी कहीं दिख जाएगी, शीतल देवी कहीं ना कहीं होगी। ये तो अंतिम पंघाल दिख रही है, हाँ ये शीतल देवी है। इसके दोनों हाथ नहीं है, देखिए इसके दोनों हाथ नहीं, बाकी लोग हाथ बांध के खड़े हैं, इसके दोनों हाथ नहीं है, और फिर भी तीरंदाजी करती है, हाथ नहीं है दोनों, इसलिए हौसलों से बढ़ के कुछ नहीं होता दोस्त, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब इसमें जो है कि अगर आपसे पूछा जाए कि भाई अवार्ड कितने लोगों को दिया जाता है, तो आइए देखते हैं।
Badminton star Chirag Shetty and Satwik Sairaj Reddy, who has been chosen for the Major Dhyanchand Khel Ratna Award, could not attend the event as the duo is currently playing in Malaysia Open Super 1000। तो ये मलेशिया ओपन की गेम खेले इसलिए नहीं आ पाए। 26 athletes and para athletics along with the coach were conferred the Arjun Award, Arjun Award, Dronacharya Award. Armless para archer Sheetal Devi got the biggest round of applause as she went to receive her award. While the Khel Ratna comes with a cash prize, note करिए खेल रत्न प्राइज को मिलता है 25 लाख रुपए, अर्जुन अवार्ड और द्रोणाचार्य अवार्ड को 15-15 लाख रुपए मिलते हैं। अब आप कहोगे सर ये अमाउंट क्यों बता रहे हैं, ये आजकल अमाउंट पूछ रहा है कि international film festival of India में जो जर्मनी की एंडलेस बॉर्डर को गोल्डन पीकॉक अवार्ड मिला, कितने का अवार्ड मिला, 40 लाख का। जी ट्वेंटी टेक स्प्रिंट में दो यूके की कंपनी और एक यूएस की कंपनी ने हैकाथॉन जीता था आरबीआई के हैकाथॉन को, तो वो जो है कितने का अवार्ड मिला, 40 लाख का। सरस्वती सम्मान में 15 लाख का मिलता है, बिहारी में जो है वो 1.5 लाख का मिलता है, व्यास सम्मान में 4 लाख का मिलता है। ये सब क्वेश्चन अमाउंट के भी याद कर लीजिए। खेल रत्न को 25 लाख, अर्जुन अवार्ड और को 15-15 लाख रुपए, और द्रोणाचार्य को भी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अजय कुमार रेड्डी ब्लाइंड क्रिकेट और प्राची यादव पैरा कैनोइंग में। कैनोइंग भी दोस्तों बोटिंग को कहते हैं और रेगाटा भी बोटिंग रेस को कहते हैं। ये क्वेश्चन भी आया था कि रेगाटा किस गेम को कहते हैं। इसके बाद दोस्तों जो है द्रोणाचार्य अवार्ड में देखिए, द्रोणाचार्य अवार्ड जो कोचेज होते हैं उनको मिलता है, तो ये यहाँ पे ललित कुमार जी को मिला है, आरबी रमेश को मिला है चेस में। आरबी रमेश के हमको लगते हैं दोनों लड़के हैं, वैशाली आर वैशाली, उसमें भी रमेश बाबू वैशाली लिखा है, और आर प्रज्ञानंदा, दोनों भाई बहन है। हमें लगता है उनके कोच उन्हीं के पिताजी हैं चेस में रमेश। महावीर प्रसाद सैनी पैरा एथलेटिक्स में, शिवेंद्र सिंह हॉकी में और गणेश प्रभाकर देवरुकर मलखंब में। यानी कि 1 2 3 4 5, पांच लोगों को द्रोणाचार्य अवार्ड मिला। लाइफ टाइम कैटेगरी में जसकीरत सिंह ग्रेवाल को, ई भास्करन को, जयंत कुमार पाशीलाल को टेबल टेनिस में, यानी 1 2 3, तीन लोगों को लाइफ टाइम कैटेगरी अवार्ड मिला। Dronacharya award for life time achievement Manjusha Kanwar को, विनीत कुमार बैडमिंटन वाले, विनीत कुमार शर्मा हॉकी को, कविता सेल्वराज कबड्डी को, तीन लोगों को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी को मिली है। मौलाना अबुल कलाम आजाद देश के पहले शिक्षा मंत्री थे और इनके नाम से ट्रॉफी उस यूनिवर्सिटी को दी जाती है जो खेल प्रोत्साहन में बहुत आगे बढ़ के होते हैं, जो खेल को प्रोत्साहित करते हैं उनको देती है। ठीक है, क्लियर है? ओके, बात समझ में आ रही है?
ओके, चलिए, तो कितने लोगों को अर्जुन अवार्ड मिला है? 26 लोगों को अर्जुन अवार्ड मिला है। ओके, ये राष्ट्रपति भवन में है। राष्ट्रपति भवन में किसकी फोटो यहाँ पे है? दोस्तों आइए शुरू करते हैं अपने एमसीक्यू को। How many Rajya Sabha member are set to retire in 2024? तो राज्यसभा में दोस्तों जो है ये कभी भंग नहीं होती, ये अपर अपर सदन होता है, अपर हाउस होता है, इसे चुने हुए लोग चुनते हैं इनको, राज्यसभा के मेंबर को। लोकसभा के मेंबर को हम लोग चुनते हैं, लेकिन ये राज्यसभा लोकसभा हर पांच साल बाद भंग हो जाती है, फिर चुनाव होते हैं। जैसे इस साल भंग हो जाएगी फिर चुनाव होंगे। लेकिन राज्यसभा कभी भंग नहीं होती, क्योंकि इसमें जो है करीब करीब वन थर्ड लोग, एक तिहाई लोग हर दो साल पे रिटायर होते हैं, यानी हर एक वन थर्ड लोग हर दो साल पे नए आते हैं। तो इस तरीके से ये चलती रहती है, ये राज्यसभा कभी खत्म नहीं होती, परमानेंट हाउस है, इसको परमानेंट हाउस कहा जाता है, ठीक है। तो राज्यसभा में लोग रिटायर होते हैं, फिर नए लोग चुन लिए जाते हैं, वही चुने हुए लोग फिर अपने उम्मीदवार भेज देते हैं। तो इस बार दोस्तों कितने राज्यसभा सदस्य जो है रिटायर होने वाले हैं? तो ये जो है करीब करीब 68 लोग रिटायर होंगे, है ना। और जब रिटायर होंगे तो उनकी जगह कोई और आ जाएगा। तो 68 है करीब करीब लोग रिटायर होंगे, जिसमें बहुत सारे मंत्री भी हैं, जैसे अश्विनी वैष्णव है, धर्मेंद्र प्रधान है, भूपेंद्र यादव है, मनसुख मंडाविया है, मनमोहन सिंह जी जो प्रधानमंत्री थे वो भी रिटायर हो जाएंगे। तो कुछ की जगह पे कोई नया बंदा आ जाएगा, कुछ को यहाँ पे मोदी जी चुनाव लड़वा देंगे लोकसभा वाला कि छोड़ो हटाओ राज्यसभा, तुम लोकसभा से आओ, इस समय हमारी लहर चल रही है। तो ऐसा भी होता है कि कई बार आपने देखा होगा कि राज्यसभा से रिटायर हो गए फिर उनको नहीं अपॉइंट किया गया क्योंकि उनको लोकसभा लड़वा देंगे, ठीक है। ओके, चलिए चलिए दोस्तों बताइएगा कि राज्यसभा में कितने मेंबर्स होते हैं और कितने टोटल हो सकते हैं। अभी दिल्ली में आम आदमी पार्टी के जो है सुशील कुमार गुप्ता थे, संजय सिंह थे, ये लोग रिटायर हो जाएंगे। तो सुशील गुप्ता फिर से हो जाएंगे, संजय सिंह हो जाएंगे, नारायण दास गुप्ता की जगह वो जो स्वाति मालीवाल नहीं थी जो दिल्ली की महिला आयोग के अध्यक्ष थी, उसको भेजेंगे सदन में। कुमार विश्वास को पिछले बार नहीं भेजे थे, इसीलिए कुमार विश्वास नाराज होकर आम आदमी पार्टी छोड़ दिए।
दोस्तों निम्नलिखित में से किस देश ने संरक्षण और पारिस्थितिक संतुलन के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को रेखांकित करते हुए आधिकारिक तौर पर स्नो लेपर्ड को अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है? Which of the following country has officially declared snow leopard as its national symbol? तो राष्ट्रीय सिंबल दोस्तों ये किर्गिस्तान ने किया है। और स्नो लेपर्ड अगर बात करें तो दोस्तों हमारे लद्दाख का भी ऑफिशियल जो है स्टेट एनिमल है और हिमाचल प्रदेश का तो है ही। तो अभी ऑपरेशन स्नो लेपर्ड हुआ था जब गालवान घाटी पे चाइना के सैनिकों ने अटैक किया था, हमारे बिहार रेजिमेंट के महावीर जी को शहीद होना पड़ा था। इसके बाद रात में घुस करके जब इंडियन आर्मी ने चाइना में घुस करके उनके कैंप में 30 चाइनीज सैनिकों को मारा तो दोस्तों चाइना बिलबिला गया कि ये क्या है, ये भारत वाले चाइना को चाइना में घुस के मार रहे हैं। उन्होंने बोला कोई कैजुअलिटी नहीं हुई, जबकि अमेरिका की रिपोर्ट ने कहा कि इंडियन आर्मी ने 30 से ज्यादा सैनिकों को मारा है कल रात को। ये बात इंडिया ने तो कुछ भी नहीं बोला कि हमने मारा है, घुसा है चाइना में, लेकिन अमेरिका ने वो राज खोल दिया। तो दोस्तों अपने लोगों का बदला लेती है भारत, वो ऑपरेशन स्नो लेपर्ड ही था। ये नया भारत है, किसी को नहीं छोड़ेगा, वो चाइना हो चाहे पाकिस्तान हो चाहे मालदीव हो या कनाडा हो। तो दोस्तों आजकल मोहम्मद मोइजू की मोदी जी कह के ले रहे हैं और बड़ी बुरी स्थिति फंसी। खूब इंडिया का विरोध करके चुनाव तो जीत गए, अब इंडिया का विरोध करना जो है उनको बड़ा महंगा पड़ रहा है, क्योंकि अब भारत की बारी है, अब तुम आ गए, अब चलाओगे कैसे, अब चलाओगे कैसे। दोस्तों किर्गिज, किर्गिस्तान पहले यूएसएसआर का पार्ट था। यूएसएसआर जो है पहले सोवियत रूस जो है ये 1991 में टूटा। 15 देशों का ये संगठन था, जैसे यूक्रेन, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, बहुत सारे देश इसके पार्ट हुआ करते थे। बिश्केक इसकी कैपिटल है, सोम इसकी करेंसी, सोम इसकी भी है, कजाक मुझे लगता है उज्बेकिस्तान की भी है, जो है कई देशों की सोम जो है करेंसी है। ओके, उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है, ठीक है। तो रशियन भी यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है, किर्गिज भी है, और एशिया कॉन्टिनेंट में आता है। प्रेसिडेंट है सादिर जपारोव। नाटो जो है दोस्तों इसी ने इस यूएसएसआर को तोड़ा था। नाटो का जन्म ही यूएसएसआर को तोड़ने के लिए हुआ था। आज यूएसएसआर टूट गया और नाटो जो है वो 31 मेंबर हो गए इसके। ब्रुसेल्स बेल्जियम में हेडक्वार्टर है और लास्ट मेंबर जो जुड़ा है वो जुड़ा है फिनलैंड, वो फिनलैंड जुड़ा है। नाटो के किसी भी देश पे आप अटैक करोगे ये इकतीसों मिल के मारते हैं, इसमें अमेरिका है, यूके है, ये सब है।
ये मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है दुनिया की सबसे बड़ी। निम्नलिखित में से कौन सी राज्य सरकार राज्य में फार्मा पार्क स्थापित करेगी? तो ये यूपी कर रही है दोस्तों फार्मा पार्क स्थापित। Uttar Pradesh will set up a pharma park in Lalitpur Bundelkhand covering 1472 एकड़ अक्रॉस 5 विलेज। 5 गांव में दोस्तों जो ये फार्मा पार्क बनेगा। यूपी स्टेट इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, ये कई दिनों से दोस्तों यहाँ पे बात चल रही है। सैदपुर, लरगन, करौला, करौंदा, रामपुर, इन सब एरिया को लिया जाएगा। दोस्तों इसी जगह अगर हम लोग बात करें तो मेडिकल डिवाइस पार्क भी इन्होंने बनाने की बात कही थी फार्मा पार्क के अलावा। मेडिकल डिवाइस पार्क दोस्तों ये कहाँ बनेगा? ये बनेगा यीडा में। यीडा कहाँ पे है? यमुना इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, जो गौतम बुद्ध नगर में है। गौतम बुद्ध नगर जो है जिसमें नोएडा आता है, तो नोएडा भी आता है गौतम बुद्ध नगर जिले में और ईडा भी आता है। नोएडा का मतलब है no, new Okhla industrial development authority, और ईडा का मतलब है दोस्तों क्या बताओ, ईडा का क्या मतलब है? Yamuna industrial development authority. इसके अलावा बताइए कि यूपी ने फूलपुर और आंवला में क्या लग, कौन सा प्लांट लगाया और लखनऊ और हरदोई में कौन सा प्लांट लगाया यूपी ने, ये आप लोग बताइए फटाफट, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राज्य में गंगा सागर मेला शुरू हुआ है दोस्तों? गंगा सागर मेला जो है पश्चिम बंगाल में होता है दोस्तों। ये माघ मेले में जो है ज्यादा इसे इसी समय संक्रांति के समय होता है। गंगा, इसका नाम तो आप जानते हैं, माता गंगा वहां पे जाकर के सागर में विलीन हो जाती हैं। तो गंगा और सागर का संगम है। गंगा जब हल्दिया के आगे जाके बंगाल की खाड़ी में विलीन होती है। अभी क्वेश्चन आया था कि नेशनल वाटर वे वन कहां से कहां तक है, तो नेशनल वाटर वे वन जो है दोस्तों आपका प्रयागराज से, प्रयागराज से एकदम आखिरी पॉइंट हल्दिया तक है। हल्दिया जहां पे ये सागर में विलीन होती है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था अभी आपके लास्ट मंथ बैंक के एग्जाम में कि कौन सी सिटी नेशनल वाटर वे वन में नहीं है। तो नेशनल हाईवे आपने सुने हैं, नेशनल वाटर वे भी सुनो। अब इससे भी शिपिंग और लॉजिस्टिक का काम और ट्रांसपोर्टेशन का हो रहा है। इसको रोड वोड बनाना ही नहीं पड़ेगा, शिप से बस निकल गई, नदी तो है ही। तो दोस्तों इससे जो है नॉर्थ ईस्ट से बंगाल की खाड़ी में शिप पहुंच जाएगी और वहां से दोस्तों वो शिप निकल जाएगी आपकी वियतनाम, थाईलैंड, इंडोनेशिया, जितने भी कंट्री है दोस्तों नॉर्थ ईस्ट के, उन देशों को सप्लाई करेगी। नॉर्थ ईस्ट स्टेट में भी ट्रांसपोर्टेशन इजी हो जाएगा। तो नेशनल वाटरवे वन गंगा नदी पर है। अच्छा, इसमें ऑप्शन दिया था कानपुर, तो कानपुर गंगा नदी के किनारे है, लेकिन नेशनल वाटरवे वन जो है वो प्रयागराज से ही शुरू हुआ है, जब गंगा में यमुना मिल गई है। ठीक है, तो यानी वाराणसी में माता गंगा भी है और माता यमुना भी है, लेकिन क्योंकि जो गहरी नदी होती है उसी का नाम लिया जाता है, तो इसलिए हम लोग गंगा माँ के किनारे कहते हैं वाराणसी को, लेकिन यमुना भी है, वो गंगा ही नहीं है, वो यमुना भी है। तो दोस्तों जो है प्रयागराज से शुरू होकर हल्दिया तक जाती है। ये क्वेश्चन अभी आया था आपके एग्जाम में। तो गंगा सागर मेला यहाँ पे हुआ था, ठीक है, यहाँ पे गंगा सागर मेला होता है। गंगा सागर मेले को इंटरनेशनल कल्चरल हेरिटेज चुनने के लिए भी दोस्तों जो है यहाँ पे राज्य सरकार ने पहल की है। यूनेस्को ने अभी पिछले साल दुर्गा पूजा को भी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज चुना था, अमूर्त विरासत स्थल, और अभी गरबा को भी चुना था। गरबा वाला क्वेश्चन भी लास्ट मंथ एग्जाम में आया था, गुजरात का गरबा डांस। राज्यपाल यहाँ पे सीवी आनंद बोस हैं, वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। भारत और किस देश ने हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग के लिए एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये गुयाना के आ, साथ दोस्तों हाइड्रोकार्बन में हस्ताक्षर किए गए हैं। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? दोस्तों रिसेंट अगर हम लोग एमओयूज पर चर्चा करें तो रिसेंट एमओयूज में अगर चर्चा करें तो इंडिया और मलेशिया ने एमओयू साइन किया है ब्रॉडकास्टिंग को लेकर के, ब्रॉडकास्टिंग को लेकर के। ओके, और भारत और इटली ने जो है यहाँ पे टाई अप किया है मोबिलिटी और माइग्रेशन को लेकर। इंडिया और रशिया ने कुडानकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट को लेकर के दोस्तों किया है। ये इंडिया और रशिया वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Kudankulam nuclear power plant Tamil Nadu वाला। ओके, इसके बाद दोस्तों इंडिया ने जो है लाइन ऑफ क्रेडिट लोन दिया है 250 मिलियन का केन्या को। केन्या के किप्टम ने मैराथन बनाया, का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। और केन्या के दोस्तों अभी किस खिलाड़ी ने, क्रिस बिप्टी सही से करके नाम था, उसने फाइव किलोमीटर वाला मैराथन का रिकॉर्ड बनाया, ठीक है। केन्या में ही नैरोबी में दोस्तों यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर है, जिसके स्थापना दिवस पर पांच जून को हम लोग एनवायरनमेंट डे मनाते हैं, जिसने फ्रांस के पूर्व राष्ट्रपति फ्रांसिस होलांदे और मोदी जी को champion of the earth award दिया था इंटरनेशनल सोलर अलायंस के डेवलपमेंट के लिए, जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है और सौ से ज्यादा देश जुड़ चुके हैं, और जो पेरिस में जब सीओपी ट्वेंटी वन हुआ था तब शुरू की गई थी।
और इसके हेड है अजय माथुर। दोस्तों federation of association in Indian tourism और हॉस्पिटैलिटी फेथ के हेड के रूप में, चेयरमैन के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है, ये आप लोग को बताना है कि किसे अपॉइंट किया गया है। तो दोस्तों पुनीत छतवाल को अपॉइंट किया गया फेथ के हेड के रूप में। तो फेथ जो है आईटीसी होटल के पूर्व कार्यकारी निदेशक नकुल आनंद का स्थान लेंगे। छतवाल भी किसी कंपनी के हेड होंगे तभी तो इस एसोसिएशन के हेड बने हैं। जैसे फिक्की के हेड जो बने हैं अनीश शाह, वो महिंद्रा एंड महिंद्रा के हेड हैं इसलिए बने हैं, क्योंकि आईबीए के हेड अगर अतुल कुमार गोयल बने हैं तो वो इसलिए बने क्योंकि वो पीएनबी के हेड हैं। नैसकॉम के हेड के रूप में अनंत माहेश्वरी को इसलिए हटा दिया गया क्योंकि वो माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के हेड के पोस्ट से हट गए थे। तो ये मेरी हिसाब से आप बात समझ जाओगे, किसी एसोसिएशन का हेड किसी उस एसोसिएशन से संबंधित कंपनी के हेड को ही वो एसोसिएशन मिलके वोटिंग से बनाता है। तो छतवाल इंडियन होटल कंपनी के हेड हैं दोस्तों, इसलिए वो इस एसोसिएशन के हेड के रूप में बने रहेंगे। वोटिंग से ये फैसले होते हैं। दोस्तों जी आर राम मोहन राव को तीन साल के लिए किस संगठन का ईडी बनाया गया है? किस संगठन का ईडी बनाया गया है दोस्तों जी राम मोहन राव को? तो ये सेबी में बनाया गया, सेबी ने दोस्तों बनाया है। ओके, जी रो राम मोहन राव को। सेबी दोस्तों में पहली बार कोई महिला हेड बनी है जिनका नाम है मदाबी पुरी बुच। और दोस्तों ये 12 अप्रैल 1988 को आई थी और 1992 में इसको संवैधानिक अधिकार मिला एक्ट के माध्यम से। दोस्तों बैड बैंक कहे जाने वाले एनएआरसीएल के हेड बने हैं पी संतोष, इन्होंने एन सुंदर को रिप्लेस किया है। कोटक महिंद्रा बैंक के हेड बने हैं अशोक वासवानी जी और सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन के हेड बने हैं अरविंद पनगड़िया जी। 2026 से 31 तक चलेगी, जो केंद्र राज्यों के बीच में राजस्व का बंटवारा करती है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के हेड अभी जो है एन के सिंह है, ये 2026 तक फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन चलेगा अभी तो। सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन के सेक्रेटरी हैं ऋत्विक रंजनन पांडे, ठीक है, ओके। दोस्तों बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को पांचवी बार फिर से चुन लिया गया है। शेख हसीना की पार्टी का क्या नाम है? ये बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है, शेख मुजीबुर रहमान की दोस्तों बेटी है, जो बांग्लादेश के फादर ऑफ नेशन कहे जाते हैं। तो ये जो है इनकी पार्टी का नाम है अवामी लीग। क्या नाम है? अवामी लीग नाम है दोस्तों, ठीक है। बैलेट पेपर से दोस्तों वहां पे जो है आज भी चुनाव होता है, तो इन यहाँ पे कोई ईवीएम हैक का वो नहीं लगा पाता है आरोप।
यह जीत दुनिया की सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाली महिला सरकार प्रमुख के रूप में शेख हसीना की स्थिति को की पुष्टि करती है। बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है, जहां बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर है। टका यहां की करेंसी है और प्रेसिडेंट राष्ट्रपति का नाम है मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। ये भी पिछले साल ही बने हैं। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। सिंगापुर के राष्ट्रपति जो अभी बने शनमुग रत्नम, वो भारतीय मूल के हैं, वो नौवें राष्ट्रपति बने हैं। भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ के रूप में रघुराम अय्यर को अपॉइंट किया गया है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने रघुराम अय्यर को अपने सीईओ के रूप में अपॉइंट किया है। बहुत कंपनियों के सीईओ में ये काम कर चुके हैं दोस्तों, जैसे इंडियन प्रीमियर लीग में Rajasthan Royals, Lucknow Super Giant, Rising Pune Super Giant के सीईओ के रूप में काम किया है। इन्होंने फुटबॉल में आईएसएल में भी दोस्तों ATK Mohun Bagan, ultimate table tennis franchise, RPSG Mavericks के साथ भी काम किया है। कई गेमों के साथ इन्होंने काम किया हुआ है। ओके दोस्तों, अभी national investment and infrastructure fund के हेड के रूप में संजीव अग्रवाल को अपॉइंट किया गया है। All India rubber industries association AIRIA के हेड के रूप में शशि सिंह को अपॉइंट किया गया है। दोस्तों रबड़ के प्रोडक्शन में केरल टॉप पे रहता है। यूनाइटेड नेशन में जेनेवा में, जेनेवा जेनेवा ध्यान रखिए, यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क नहीं, जेनेवा में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव अरिंदम बागची चुने गए हैं और न्यूयॉर्क में रुचिरा कंबोज जी ऑलरेडी हैं। ये कंफ्यूजन है, हो सकता है बाकी बच्चों को। दोस्तों बैंकिंग न्यूज की ओर आते हैं, आरबीआई की न्यूज की आते हैं। तो दोस्तों किस पेमेंट बैंक ने स्मॉल फाइनेंस बैंक के लाइसेंस के लिए आवेदन कर दिया है? दोस्तों एक नियम है कि जब कोई पेमेंट बैंक पांच साल का अपना कार्यकाल पूरा कर लेती है तो वो दोस्तों जो है बन सकती है small finance bank. Payment bank के लिए दोस्तों मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट 100 करोड़ है और स्मॉल बैंक के लिए 200 करोड़ है। अनुभवहीन कंपनियों को पेमेंट बैंक बनाया जाता है तो वो लोग जो है कि नहीं दे सकते हैं, लोन वोन नहीं दे सकते हैं, केवल करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। इसलिए ये स्मॉल बैंक बनना चाह रही है दोस्तों फिनो पेमेंट बैंक। कौन बनना चाह रहा है? फिनो पेमेंट बैंक बनना चाह रहा है। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक 200 करोड़ से बनती है और ये जो है लोन वोन दे सकती है, ये सारे काम कर सकती है।
वर्तमान में दोस्तों छह पेमेंट बैंक है और बारह स्मॉल फाइनेंस बैंक है। अगर इसको लाइसेंस मिल जाएगा तो फिर ये संख्या अलग हो जाएगी। फिनो पेमेंट बैंक ने 2007-17 में काम करना शुरू किया है, तो इस हिसाब से उसका पांच साल पूरा हो चुका है। इसके सीईओ और एमडी है ऋषि गुप्ता, ठीक है। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का भी पांच साल हो गया है, लेकिन इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक कह रहा है कि हमको स्मॉल बैंक नहीं बनना है, हमको यूनिवर्सल बैंक बनना है, हमको बड़ा वाला बैंक बनाओ ना, हमको बैंक ऑफ बड़ौदा जैसा बनाओ, हमारे पास तो उनसे ज्यादा ब्रांचेज हैं डाकघरों की। दोस्तों अर्थ रोटेशन डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो अर्थ रोटेशन डे हर साल आठ जनवरी को मनाया जाता है। अर्थ रोटेशन डे जो है आठ जनवरी को मनाया जाता है। यह अपनी धुरी पर पृथ्वी के घूमने की महत्वपूर्ण खोज को पहचानने के लिए समर्पित दिन है। चार सौ सत्तर ईसा पूर्व में यूनानियों ने दावा किया था कि पृथ्वी अपनी पीठ पर घूमती है। अठारह सौ इक्यावन में फ्रांसीसी भौतिक विज्ञानी लियोन फैकॉल्ट ने एक पेंडुलम की सहायता से दुनिया के घूर्णन को दिखाया। प्रयोग को प्रदर्शित करने के लिए इसका अतिरिक्त उपयोग किया गया। बाद में इसे ग्रीस के पेंथियंस और पेरिस वेधशाला में दिखाया गया। पृथ्वी के घूर्णन को प्रदर्शित करने के लिए लियोन फैकॉल्ट के प्रयोग को चिन्हित करने के लिए पृथ्वी का रोटेशन डे मनाया जाता है आठ जनवरी को। The earth's diameter is twelve thousand seven hundred fourteen kilometre, seven thousand nine hundred miles from the north to south pole and twelve thousand seven hundred fifty six kilometre via the equator. यानी ऐसे अगर डायमीटर नापोगे तो करीब बारह हजार सात सौ छप्पन आएगा, इधर बारह हजार सात सौ चौदह आएगा। यानी ये इक्वल सर्किल नहीं है, ऊपर और नीचे से नॉर्थ पोल और साउथ पोल में थोड़ी सी चपटी है, है ना, तो ये याद रखिएगा। सत्तर परसेंट जो है पृथ्वी पर दोस्तों पानी ही पानी है। Seventy percent of earth surface is covered by water, just three percent of that is fresh water, लेकिन फ्रेश वाटर केवल तीन परसेंट है। दोस्तों अभी मालदीव जैसा भंगी देश जिसके पास पानी नहीं था तो हमने पानी भिजवाया था। जब उसके यहाँ तख्ता पलट हुआ था तो मालदीव को हम लोग सेना भेजी थी, तो मालदीव के राष्ट्रपति बच पाए थे। पांच लाख मालदीव की आबादी है दोस्तों, और दस लाख जो है माल इंडियंस ने मालदीव के बॉयकॉट का जो है ट्विटर कैंपेन चला दिया है। ऐसा किससे पंगा ले रहे हो, थोड़ा सोचो। अब वो जाके चाइना में जाके मोहम्मद मुइजू भीख मांग रहा है कि इंडिया तो अब टूरिज्म नहीं भेजेगा, प्रमोट नहीं करेगा, हमने आपके कहने पे विरोध किया इंडिया का, अब आप लोग टूरिस्ट भेजिए। तो चाइना वाले कह रहे हैं हम मालदीव घूमने क्यों आएंगे बे, हमारे पास खुद ही इतने बढ़िया बढ़िया शहर है।
दोस्तों कहे तुम मालदीव वाले आओ हमारे चाइना में, और चाइना ने कह दिया हम भारत के साथ हैं, मालदीव के साथ नहीं है। इस तरीके के प्रधानमंत्री पे किसी भी देश के मंत्रियों द्वारा कमेंट किया जाना ये अशोभनीय है, हम इस चीज को प्रमोट नहीं करते हैं। तो बेचारा ये बेदिन हो गया, ना घर का रहा ना घाट का रहा। दोस्तों प्रवासी भारतीय दिवस या एनआरआई डे भारत में हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो ये दोस्तों जो है 9 जनवरी को मनाया जाता है, जिस दिन 1915 में 1915 में दोस्तों जो है आ, महात्मा गांधी 22 साल साउथ अफ्रीका में रह के वापस आए थे। 1893 में गए थे और 1915 में आए थे। तो आप कहोगे सर ये तो 23 साल हो गया। नहीं बेटा, 22 साल ही साउथ अफ्रीका में रहे, क्योंकि 6 महीने तो शिप से जाने में लग जाते थे, 6 महीने आने में लग जाते थे। पहले ये हवाई मार्ग से नहीं जाते थे लोग, शिप से जाते थे। और अंग्रेज गंगा जल लेके जाते थे बड़े बड़े हंडे में, ताकि जो है, क्योंकि गंगा जल में कीड़े नहीं पड़ते। हर हिंदू के घर में गंगा जल रखा होता है, क्योंकि उसमें उस नदी के पानी में कीड़े नहीं पड़ते। भारत का सबसे पवित्र जल हिंदू मैथोलॉजी, इंडियन कल्चर में माना जाता है। अंग्रेज उसी को भर के ले जाते थे। पहला प्रवासी भारतीय दिवस का उद्घाटन समारोह सन 2003 में हुआ था, अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय में। और दोस्तों इसके बाद 10 तारीख से गुजरात वाइब्रेंट गुजरात समिट शुरू हो जाता है। सर कौन आया इस बार? इस बार तो हमें लग रहा है प्रवासी भारतीय दिवस ही नहीं हुआ यार, कहीं न्यूज ही नहीं मिली इस बार। तो हमें लगता है 2 साल में एक बार होता है क्या, बाइएनियल होता है। Coal ministry aims to produce one, अब हुआ होगा तो पता चलेगा, अभी तक तो न्यूज कहीं नहीं दिख रही है। Coal ministry aims to produce 186.63 million ton, क्योंकि गुजरात वाइब्रेंट गुजरात प्रोग्राम खूब सुनाई दे रहा है, उसमें यूएई के प्रेसिडेंट भी आ गए, सब आ गए। पिछले बार इंदौर में हुआ था, गुयाना के राष्ट्रपति और आ, सूरीनाम के राष्ट्रपति, गुयाना के राष्ट्रपति इरफान अली चीफ गेस्ट थे, गेस्ट ऑफ ऑनर थे चंद्रिका प्रसाद संतोखी सूरीनाम के राष्ट्रपति। पिछले साल तो खूब चर्चा में था। दोस्तों अब पीआईबी कॉलम जो मैंने आप लोगों के लिए ऐड किया है ताकि आप लोगों का कुछ भी एग्जाम का क्वेश्चन ना छूटे। तो दोस्तों coal ministry aims to produce 186.63 million ton coal exclusively from commercial and captive mines in 2024-25। तो कोल प्रोडक्शन को ज्यादा से ज्यादा डेवलप कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि अभी हम विकासशील देश हैं और कोयले से ही हम लोग चल रहे हैं।
पीयूष गोयल जी ने दोस्तों इनॉग्रेट किया है Indus food 2024 exhibition to showcase India's vibrant and diverse food ecosystem. दोस्तों मैंने अपने GA by Piyush sir WhatsApp channel पे पीआईबी कॉलम और इंपॉर्टेंट न्यूज देना शुरू किया है और द हिंदू के अपने चैनल पे मैंने जो है हिंदू के न्यूज़पेपर को देना शुरू किया है। तो ये दोनों व्हाट्सएप चैनल आप लोग ज्वाइन कर लेना। GA by Piyush sir WhatsApp channel पे जाओगे तो द Hindu newspaper के मेरे व्हाट्सएप चैनल का लिंक मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो दोस्तों इंडस फूड प्रदर्शनी का उद्घाटन पीयूष गोयल जी ने किया है और पिछले नौ साल में जो है जो फूड प्रोसेसिंग एक्सपोर्ट में डेढ़ सौ परसेंट की वृद्धि हुई है। तिरपन अरब डॉलर का दोस्तों एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट हुआ है। इस बात को नोट करिए, नोट करिए, तिरेपन अरब यानी तिरेपन बिलियन का जो है दोस्तों एग्री एक्सपोर्ट हुआ है, ये बात नोट करा जाए। ओके, एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट कितना हुआ है पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। Note, point to be noted my lord. इसके बाद दोस्तों इन्होंने कहा कि हमने जो है the minister recognise the burgeoning demand of Indian food globally, underscored the country's diverse agro climatic zone, 158 food and agriculture GI tag product and the indication of 708 unique food item across district under one district one product initiative. दोस्तों इसके बाद इन्होंने बताया कि भाई प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में जो हम 81.35 करोड़ लोगों को फ्री में अनाज दे रहे हैं, ये ये जीरो का स्टारवेशन डेथ के लिए कर रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने कहा दोस्तों कि mitigate food inflation, food inflation को खत्म करने के लिए हमने भारत आटा और भारत दाल भी लॉन्च किया, भारत आटा और भारत दाल भी लॉन्च किया। तूर दाल के लिए एक प्रोक्योरमेंट पोर्टल भी इन्होंने ई समृद्धि नाम से लॉन्च किया था अमित शाह जी ने, ठीक है। तो भारत आटा, भारत दाल, भारत नाम से ही दोस्तों फर्टिलाइजर भी इन्होंने शुरू किया था भारत ब्रांड के नाम से। कस्तूरी नाम से इन्होंने टेक्सटाइल का एक जो है ब्रांड शुरू किया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। तो सब ब्रांड का नाम याद रखो, भारत किसका नाम है, कस्तूरी किसका नाम है, ई समृद्धि किसका नाम है। दोस्तों चार नए जो है एनसीसी यूनिट्स जो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख में रेज किए गए हैं, रक्षा मंत्री ने अप्रूवल दे दिया है, ठीक है। चार नए एनसीसी कैडेट्स को, एनसीसी कैडेट्स दोस्तों नेवी ने वहां करीब तीस साल बाद शुरू किया, जम्मू कश्मीर में ये सब चीजें बंद हो गई थी।
दोस्तों डॉक्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने inaugural ceremony of the Kala Utsav में भाग लिया। तो कला उत्सव जो है दोस्तों इसमें भाग लिया गया। कला उत्सव कब से कब तक मनाया जाएगा? 9 से 11 जनवरी 10 आठ फॉर्म में होगा। Vocal music, classical, vocal music, traditional, instrumental, ऐसे melody, dance, dance folks, visual arts, ये सब में होगा। केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय वाले भी इसमें भाग लेंगे, 700 स्टूडेंट और 36 स्टेट और यूनियन टेरिटरी से लोग भाग लेंगे। 36 स्टेट और यूनियन टेरिटरी है हमारे देश में। कितने स्टेट हैं, कितने यूनियन टेरिटरी हैं, ये आप बताइए, ये आपको बताना है। तो दोस्तों इसका आयोजन दिल्ली में किया गया है, नेशनल बाल भवन में। दोस्तों celebrating the biggest festival of urban sanitation, stage set for eighth edition of Swachh Survekshan award. तो स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड दोस्तों हर साल दिया जाता है, तो इस साल भी जो है यहाँ पे उसके पैरामीटर सेट किए गए हैं और आठवां एडिशन जो है इसको जो है लॉन्च किया गया है। ये दुनिया का सबसे लंबा अर्बन क्लीनलीनेस सर्वे है। 20 से अधिक पुरस्कार इसमें दिए जाएंगे। स्वच्छ सर्वेक्षण में दोस्तों हमेशा इंदौर ही पहले नंबर पे आता है। क्लीनेस्ट सिटी वो कितने साल से है इंदौर, बताइए। Mister Miss Aruna Nair takes over as a secretary of railway board. Railway board की दोस्त अभी हेड भी एक इंडियन बनी थी, अरे महिला बनी थी, अनिल लाहोटी जी की जगह पे आपकी जयेश वर्मा सिन्हा बनी थी। अब देखिए कि वहां के सेक्रेटरी रेलवे बोर्ड का भी कोई महिला ही बन गई है, अरुणा नायर। तो ये दोस्तों जो है याद रखेंगे, ओके। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से आज हम लोगों ने आज का करंट अफेयर कंप्लीट किया, जिसको मैं रैपिड फायर रूप में पढ़ाता हूं, केवल एडिशनल इंफॉर्मेशन ही देता हूं, इसमें कोई स्टैटिक जीके की मिलावट नहीं करता हूं कि नेशनल पार्क मिला दिया, आपके न्यूज़ को कम कर दिया और एक घंटे में समाप्त कर दिया और न्यूज़ पूरे नहीं हुई। तो न्यूज़ पूरे कवर होने की गारंटी है यहाँ पे।
यानी कि यहाँ पे the Hindu newspaper पूरा, पीआईबी कॉलम पूरा होता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे भी हमारे बैच में भी कोई कंजूसी नहीं की जाती, आपका कोई क्वेश्चन नहीं छूटने के लिए ही ये बैच डिजाइन किया गया है, जिसमें 4 पीएम पे मैं बैंकिंग अवेयरनेस और इंश्योरेंस अवेयरनेस पढ़ा रहा हूं, जो ऑल एग्जाम के लिए बेसिक चैप्टर वाइज क्लास है। बैंकिंग अवेयरनेस खत्म हो जाएगी तो इंश्योरेंस अवेयरनेस शुरू होगा। इसके बाद दोस्तों जो है सिक्स पीएम पे सिक्स मंथ Current Affairs शुरू होगा, जिसमें शुरू हो चुका है, लॉन्च हो चुका है sbi clerk के लिए बिग लॉन्चिंग हो चुकी है, जिसकी दो क्लासेस हो चुकी हैं दोस्तों। ये लास्ट सिक्स मंथ Current Affairs वाली, लास्ट सिक्स मंथ वाली क्लास में पहले मैं आरबीआई के Current Affairs कराऊंगा, फिर दोस्तों मैं बैंकिंग Current Affairs कराऊंगा, फिर मैं मिसलेनियस कराऊंगा। अभी इस समय आरबीआई सीरीज चल रही है क्योंकि मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट तो आरबीआई होता है, उसके क्वेश्चंस होते हैं। फिर उसके बाद इसको जो है सेकंड लेवल पे ले जाएंगे, यानी बैंकिंग Current Affairs करेंगे, और फिर इसको सेकंड लेवल पे ले जाएंगे और मिसलेनियस Current Affairs को हम लोग करेंगे। ठीक है, क्लियर है? तो इस बात को याद रखेंगे। ओके, चलिए, तो बहुत बढ़िया। ये बैच फरवरी तक इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि अभी डेट sbi clerk मेंस की नहीं आई है, लेकिन 15 से 25 के बीच में एक्सपेक्टेड है। तो दोस्तों जो है इसलिए यहाँ पे हम लोगों को पर्याप्त समय है बैंकिंग अवेयरनेस के लिए, क्योंकि ये बैच तो अक्टूबर से चल रहा है, 30 से ज्यादा क्लासेस हो चुकी है। तो बैंकिंग अवेयरनेस आप लोग देखिए, ये इंटरव्यू में भी काम आएगा, इंटरनल प्रमोशन में भी काम आएगा, और जो अभी इस साल से शुरुआत से तैयारी करना चाहते हैं उसमें भी काम आएगा। ठीक है, चाहे आरआरबी की तैयारी कर रहे हो आप, चाहे आईबीपीएस की तैयारी कर रहे हो, तो ये बैच बहुत ही निर्णायक बैच है। ये गेम चेंजर बैच का ही अपडेटेड वर्जन है जो 4 पीएम क्लास के नाम से मशहूर है। 4 पीएम क्लास के नाम से क्या है, मशहूर हो चुका है। और इस क्लास से बच्चों ने इंटरव्यू में मैक्सिमम नंबर गेन किया, मेंस में भी मैक्सिमम नंबर गेन किया। तो इसमें इनरोल कर ले, पीएसआर 10 कोड दोस्तों यूज करिए, आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ऐप पे, वेबसाइट पे, दोनों पे ये बैच अवेलेबल है। लिंक यहाँ लाइव चैट में है और ऑफलाइन कमेंट में भी मैं दे दूंगा, वैसे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा ऐप का और मेरे वेबसाइट का। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, और आशा है कि पीडीएफ आपको वीकली का भी मिल चुका होगा, गुरुमंत्र बैच का भी मिल चुका होगा। मेरा न्यू ईयर रिजोल्यूशन है, मैं वीकली का भी मैंने पीडीएफ देना शुरू किया है और गुरुमंत्र में भी देना इस साल से शुरू किया है। ठीक है, न्यू ईयर रिजोल्यूशन है। वैसे पीडीएफ में देने का हिमायती नहीं हूं, मैं केवल डेली Current Affairs का पीडीएफ देता था, लेकिन पब्लिक की डिमांड के आगे जब मोदी जी को किसी बिल वापस लेना पड़ा तो मुझे भी ना चाहते हुए भी ये काम करना पड़ रहा है आप लोगों के डिमांड की वजह से। लेकिन मैं आपको यही बोलूँगा कि पीडीएफ से मत पढ़िएगा, पीडीएफ का यूज़ केवल नोट्स बनाने के लिए कीजिएगा, पीडीएफ का यूज़ केवल नोट्स बनाने के लिए कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद। वैसे मैं आरबीआई का एक पीडीएफ दूंगा आपको, जिसमें मैं फाइनेंशियल स्टेबिलिटी वाला रिपोर्ट का पीडीएफ दूंगा और ट्रेंड्स वाला जो है पीडीएफ दूंगा जो आरबीआई ने जारी किया था, ठीक है। और उसी के हिसाब से मैं यहाँ पे पढ़ा भी रहा हूँ गुरु मंत्र बैच में, उसी रिपोर्ट को पूरा डिटेल में पढ़ा रहा हूँ, जो कि 228 पेज, पेज का पीडीएफ है। तो शाम वाली क्लास में बहुत कुछ सीखने को आप लोग को मिल रहा होगा, बहुत सारे नए टर्म्स आपको सीखने को मिल रहे होंगे, क्योंकि 6 पीएम पे एडवांस टर्म्स हम करते हैं और 4 पीएम पे बेसिक टर्म्स हम लोग पोस्टमार्टम करते हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, हैव अ नाइस डे, आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। तबीयत मेरी खराब है इसलिए क्लास लेट शुरू हुई, दवाई का असर भी कह सकते हो, बहुत ठंड भी कह सकते हो। जब तुम लोगों को पढ़ा लेता हूँ ना तो ये लास्ट तक आके मेरी तबीयत सही हो जाती है, स्टार्टिंग में खराब रहती है, लेकिन बोलते बोलते शरीर थोड़ा हीट होता है, थोड़ा सा बॉडी मूवमेंट होती, वो सही से काम करने लगता है, थोड़ा फेफड़ा वेफड़ा खुल जाता होगा, थोड़ा बोलने की वजह से ये कफ वफ वाला सही हो जाता है, तो लास्ट तक मैं सही हो जाता हूँ। लेकिन स्टार्टिंग में मेरी तबीयत बहुत ख़राब रहती है और मेरी हिम्मत नहीं हो पा रही है सुबह क्लास लेने की, क्योंकि बहुत ठंड भी है, जैसे निकलता हूँ वैसे ही तबीयत ख़राब हो जाती है, तो इसलिए थोड़ी लेट क्लास आज स्टार्ट हुई है। करीब मुझे लगता है कि आज क्लास पौने आठ बजे करीब स्टार्ट हुई है। तो चलिए आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much, bye bye.